चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, आगे हम देखते हैं थोड़ा area classification, population के हिसाब से ये भी सवाल पूछ देता है अगर tier 6 बोलते हैं कि जहांपर less than 5000, 5000 से कम की जन संख्या population है तो उसको बोलते है tier 6 और 5000 से ज़्यादा और 10,000 तक है, 9,999 तक है तो tier 5 बोलते हैं आप इसके screenshot ले लेंगे तो बड़ा अच्छा होगा, इसको याद कर लीजिए, इसके screenshot ले लीजिए मैं एक मिनट इंतिजार कर लेता हूँ, ये जो है area classification है, इसको आपको थोड़ा सा screenshot लेके notes बनाने पड़ेंगे क्योंकि tier 6 बोलते हैं, tier 5 बोलते हैं, 9,999, tier 4 बोलते हैं, 10,000 तो 19,999, tier 3 बोलते हैं, और tier 1 जो है 1,00,000 और 1,00,000 से ज़्यादा हो तो tier 1 category है, तो इसको याद करने का सिधा फर्मूला यह है, tier 1 मतलब 1,00,000 से ज़्यादा, tier 2 मतलब 50,000 से 1,00,000 तक, tier 3 मतलब 20,000 से 50,000 तक, tier 4 मतलब 10,000 से 20,000 तक, tier 5 मतलब 5,000 से 10,000 तक, और tire 6 मतलब 5000 तक ये बिल्कुल screenshot ले लिजे इसको भी सवाल पूछते हैं जानना भी बहुत जरूरी है अगला हम बात करते हैं अगर ruler semi-urban urban metropolitan center के लिए जो population होता है क्या देख लेते हैं population अगर group wise बात करें तो ruler center के लिए अगर population की बात करें तो वो है अगर 10,000 से कम है population up to 9,999 है तो ruler बोलते हैं semi-urban center है तो from 10,000 to 99,999 है मतलब 10,000 से लेके 99,999 तक urban center है तो उसको बोलते हैं 1,00,000,000,000,000,000,000 इसको urban center है इसका भी screenshot ले लिजे metropolitan center जो है 10,000,000 and above है वैसे screenshot नहीं भी लेंगे तो आपको PTA provide हो जाएगा